नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। बुध प्रदोष व्रत कथा, भगवान शिव का ध्यान। करोड़ों चंद्रमा के समान कांतिवान, त्रिनेत्रधारी, मस्तक पर चंद्रमा का आभूषण धारण करने वाले, पिंगल वर्ण के जटाजूटधारी, नीले कंठ तथा अनेक रुद्राक्ष मालाओं से सुशोभित, वरद हस्त त्रिशूलधारी, नागों के कुंडल पहने, व्याघ्र चर्म धारण किए हुए, रत्न जड़ित सिंहासन पर विराजमान भगवान शिव का ध्यान करना चाहिए। त्रयोदशी व्रत का mahatyam. त्रयोदशी यानी कि प्रदोष का व्रत करने वाला व्यक्ति सदा सुखी रहता है। उसके संपूर्ण पापों का नाश इस व्रत से हो जाता है। इस व्रत को करने से सुहागन नारियों का सुहाग सदा अटल रहता है, बंदी कारागार से छूट जाता है। जो स्त्री पुरुष का जिस भी कामना को लेकर इस व्रत को करते हैं, उनकी सभी मनोकामनाएं भगवान कैलाशपति पूरी करते हैं। सूत जी कहते हैं कि त्रयोदशी का व्रत करने वालों को सौ गौ दान करने का फल प्राप्त होता है। इस व्रत को जो विधि विधान और तन मन धन से करता है, उसके सभी कष्ट दूर होते हैं। सभी माता और बहनों को ग्यारह त्रयोदशी या फिर पूरे साल की छब्बीस त्रयोदशी व्रत करने के बाद उद्यापन करना चाहिए। बुध प्रदोष व्रत कथा। बुध प्रदोष सर्व कामना सिद्धि के लिए बुध प्रदोष व्रत किया जाता है। इस व्रत में केवल एक बार भोजन करना चाहिए। इस, इसमें हरी वस्तुओं का प्रयोग किया जाना जरूरी है। यह व्रत भगवान शंकर का प्रिय व्रत है। शंकर जी की पूजा धूप, बेल पत्र आदि से की जाती है। प्राचीन काल की कथा है। एक पुरुष का विवाह हुआ। वह गोने के बाद अपनी पत्नी को लिवाने के लिए अपने ससुराल पहुंचा और उसने सास से कहा कि बुधवार के दिन ही पत्नी को लेकर अपने नगर जाएगा। उस पुरुष के सास ससुर ने उस व्यक्ति को बहुत समझाया कि बुधवार को पत्नी को विदा कराकर ले जाना शुभ नहीं है, लेकिन वह पुरुष अपनी जिद से टस से मस नहीं हुआ। विवश होकर सास ससुर को अपने जमाता और पुत्री को भारी मन से विदा करना पड़ा। पति पत्नी बैलगाड़ी से चले जा रहे थे। नगर के बाहर निकलते ही पत्नी को प्यास लगी। पति लोटा लेकर पत्नी के लिए पानी लेने गया। जब वह पानी लेकर आया तो उसके क्रोध और आश्चर्य की सीमा नहीं रही, क्योंकि उसकी पत्नी किसी अन्य पुरुष के लाए पानी को पीकर हंस हंस कर बतिया रही थी। क्रोध से आग बबूला होकर वह उस आदमी से झगड़ा करने लगा, मगर यह देखकर उसके आश्चर्य की सीमा न रही कि उस पुरुष की शक्ल उस आदमी से हूबहू मिलती थी। हम शक्ल आदमियों को लड़ते झगड़ते देख काफ़ी देर हो गई और वहां आने जाने वालों की भीड़ एकत्र हो गई। सिपाही भी आ गया। सिपाही ने स्त्री से पूछा कि इन दोनों में से कौन सा आदमी तेरा पति है? वह तो बेचारी असमंजस में पड़ गई, क्योंकि दोनों की शक्ल एक दूसरे से बिल्कुल मिलती थी। बीच राह में अपनी पत्नी को इस तरह लुटा देखकर उस पुरुष की आंखें भर आई। वह भगवान शंकर से प्रार्थना करने लगा कि हे भगवान, आप मेरी और मेरी पत्नी की रक्षा करो।
मुझसे बड़ी भूल हो गई कि मैं बुधवार को पत्नी को विदा करा कर लाया। भविष्य में ऐसा अपराध कदापि नहीं करूँगा। उसकी यह प्रार्थना जैसे ही पूरी हुई, दूसरा व्यक्ति अंतर्ध्यान हो गया और वह पुरुष सकुशल अपनी पत्नी को साथ लेकर अपने घर पहुंच गया। उस दिन के बाद से पति पत्नी नियम पूर्वक बुध प्रदोष व्रत करने लगे। जिस प्रकार भोलेनाथ ने इस व्यक्ति की मदद की, उसी प्रकार भगवान शिव की कथा सुनने, पढ़ने और व्रत रखने से भोलेनाथ सदैव उसका साथ देते हैं और जीवन में आने वाले सभी संकटों को हर लेते हैं। बोलिए भगवान भोलेनाथ की जय। दोस्तों, इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।